Dear students, welcome to you all on YouTube channel of AmritSeniorSecondarySchool. Dear students, आज हम लोग इंग्लिश मेन कोर्स के chapter 3 Budgeting your Time का पार्ट 2, जो कि आपकी ई बुक के पेज नंबर 20 पर है, पढ़ने जा रहे हैं। आपने पिछले Video में जाना कि Budgeting your Time chapter के लेखक प्रोवर्ब्स के ज़रिए हमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमें अपनी ज़िंदगी में समय के महत्व को जानते हुए हर काम समय पर करने की आदत डालनी चाहिए। आज हम जानेंगे कि हमारे जीवन में हर क्षण बहुत महत्वपूर्ण है। एक बार बीता हुआ समय वापस नहीं आता। आइए शुरू करते हैं book page number 20, paragraph number 1। Every second in life is important. ज़िंदगी में हर क्षण बहुत महत्वपूर्ण है। Seconds add up to minutes, hours, days and months. Second जुड़कर मिनट, घंटे, दिन और महीने बन जाते हैं। Many a trickle makes a mickle. Trickle means बूंद और मिकल एक बारी मात्रा। ये भी एक प्रोवर्ब है जिसका अर्थ है बूंद बूंद से घड़ा भर जाता है। बच्चों, आप अपने घर के नल के नीचे रात को कोई बड़ा बर्तन रख दें और नल बिल्कुल हल्का सा छोड़ें। सुबह उठते आप देखेंगे कि बर्तन पूरा भर जाता है। इसी प्रकार अगर हम ज़िंदगी के हर क्षण का सही इस्तेमाल करेंगे तो हम कामयाबी को प्राप्त कर लेंगे। Why not then save every second to make the best use of time? लेखक भी यही समझाने की कोशिश कर रहा है कि फिर क्यों ना समय का सही इस्तेमाल करने के लिए हर पल को बचाया जाए। If you do not do that, a lot of time is squandered down the train, drain for nothing. Squandered गंवाया जाना, व्यर्थ गंवाया जाना, और ड्रेन होता है नाली जिसमें घर का वेस्ट पानी बाहर आता है। यदि तुम ऐसा नहीं करते हो तो a lot of time is squandered down the drain for nothing, तो बहुत सा समय व्यर्थ ही नाली में बह जाएगा। Life is short and uncertain. ज़िंदगी बहुत छोटी है और अनसर्टन अर्थात अनिश्चित है। किसी को नहीं पता कि कब मृत्यु उसके प्राणों को हर ले।
Art is long and time is fleeting, said a poet. एक कवि ने भी कहा है और ये एक पुरानी कहावत है, प्रोवर्ब है, ग्रामर में आपने अक्सर पढ़ी होगी, आर्ट कला होती है, लेकिन यहाँ एक व्यक्ति द्वारा किए जाने वाले काम से है। आर्ट इज़ लॉन्ग अर्थात मनुष्य को, एक आदमी को अपनी ज़िंदगी में बहुत काम करना है। एंड टाइम इज़ फ्लीटिंग, परंतु समय उसके पास बहुत कम है और जो समय है वो तेज़ी से भाग रहा है, फ्लीटिंग भाग रहा है। We have a lot to do, a long road to traverse, but time at our disposal is very short. हमें करने के लिए बहुत काम है। ट्रांसवर्स होता है पार करना, a long road to traverse एक लंबी सड़क को पार करना है, परंतु हमारे पास समय बहुत कम है। Who knows when God Almighty may send a call. कौन जानता है कि कब सर्वशक्तिमान ईश्वर बुलावा भेज दे। अलमाइटी सर्वशक्तिमान। In fact every beat of our heart is taking us a step nearer to the grave. Grave कब्र और इनफैक्ट वास्तव में, कि वास्तव में हमारे दिल की प्रत्येक धड़कन हमें हमारी कब्र अर्थात मृत्यु के पास ले जा रही है। Therefore it is imperative that one should make the best use of time available. Imperative बहुत ज़रूरी, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि एक व्यक्ति को जितना समय जीने के लिए प्राप्त हुआ है वह उसका बिल्कुल सही इस्तेमाल करे। Third paragraph, one must learn to be punctual in all one's activities. Punctual क्या होता है? समय का पाबंद। व्यक्ति को अपने सभी कामों में समय के पाबंद होना सीखना चाहिए। Those who are behind time lag behind in their life too. वे लोग जो समय से पीछे रह जाते हैं वे अपने जीवन में भी पीछे रह जाते हैं। An opportunity missed is an opportunity lost forever.
अपॉर्चुनिटी अवसर, मौका और फॉरएवर हमेशा के लिए। एक बार खोया हुआ अवसर हमेशा के लिए खो जाता है। By being late you may miss an important train, a crucial flight, a career making job or an admission to an excellent course. देरी हो जाने पर आप किसी महत्वपूर्ण गाड़ी, क्रूशियल होता है निर्णायक, किसी निर्णायक उड़ान अर्थात जिसका समय डिसाइडेड है, या जीवन बना देने वाली नौकरी या किसी शानदार कोर्स के दाखिले के अवसर से चूक सकते हैं। It is no use crying over spilt milk or blaming the stars when you are yourself responsible for your failure. Spilt milk होता है दूध का बह जाना और स्टार्स होते हैं तारे, परंतु यहाँ पर ग्रहों से लिया गया है। ब्लेमिंग होता है दोष लगाना। बच्चों, आपने एक कहावत सुनी होगी, अब पछताए क्या होत जब चिड़िया चुग गई खेत। यहाँ पर स्पिल्ट मिल्क का अर्थ चिड़िया के खेत चुग जाने पर रोने से है, अर्थात समय निकल जाने पर पछताने का क्या फ़ायदा। और ब्लेमिंग द स्टार्स या फिर अपने ग्रहों को दोष देने का कोई फ़ायदा नहीं होता है, जब आप अपनी असफलता के लिए स्वयं ही जिम्मेदार हैं। बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का काम समझ आया होगा और आप अच्छी तरह से जान चुके होंगे कि समय पर ही हर काम सही ढंग से कर लेना चाहिए, क्योंकि एक बार बीता हुआ समय वापस नहीं आता। नेक्स्ट होमवर्क आ जाता है। फर्स्ट नंबर पर आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, how can we make the best use of time. हम समय का सही उपयोग किस प्रकार से कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, where is every passing moment taking us to, कि हर क्षण जो है हमें किस तरफ ले जा रहा है। थर्ड क्वेश्चन है, should we blame the stars when we fail. जब हम असफल हो जाते हैं तो क्या हमें अपने ग्रहों पर दोष देना चाहिए। नेक्स्ट सेकंड नंबर पर फिलिंग द ब्लैंक्स आ जाते हैं। Every dash in our life is important. हमारी ज़िंदगी में हर डैश इम्पोर्टेंट है। डे आएगा या सेकंड। सेकंड ब्लैंक है, an opportunity dash is an opportunity lost forever. एक ऐसा अवसर जो खो जाने पर हमेशा के लिए ही खो जाए।
लोस्ट आएगा या फाउंड आएगा। थर्ड नंबर पर ट्रू फॉल्स है। फर्स्ट है lost time can be regained after a little effort. थोड़ी सी कोशिश करने पर बीता हुआ समय वापस प्राप्त किया जा सकता है। सही है तो ट्रू, गलत है तो फॉल्स। सेकंड नंबर पर crying over the spilled milk is a sign of intelligence, कि बीते हुए समय पर पछताने, पछताना जो है वो एक इंटेलिजेंस का चिन्ह है, होशियारी का चिन्ह है। सही है तो ट्रू, गलत है तो फॉल्स। नेक्स्ट फोर्थ नंबर पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आ जाते हैं। We should dash our time very carefully. हमें अपने समय को बड़े ध्यानपूर्वक क्या करना चाहिए? बजट बांधना चाहिए, वेस्ट गंवाना चाहिए, वाइल अवे जाने देना चाहिए और fritter. Many a trickle makes a mickle is many a trickle makes a mickle क्या है? प्रोवर्ब है, ईडियम मुहावरा है, फ्रेज है या एक सिंपल सेंटेंस है। फिफ्थ नंबर पर write the meanings of the following words आ जाते हैं। वर्ड मीनिंग है, इनके आपने हिंदी में अर्थ लिखने हैं। ट्रिकल, इम्पेरेटिव, फ्लीटिंग और ट्रांसवर्स। नेक्स्ट सिक्स नंबर पर मैच द फॉलोइंग कॉलम्स आ जाते हैं। आपने सेम मीनिंग वाले शब्दों के साथ इनको मैच करना है। लैग, ट्रिकल और पाइन। दूसरी तरफ ए नंबर पर टू फील सैड और डिस्ट्रेस्ड, उदास महसूस करना, परेशान महसूस करना, to remain behind, to flow in drops. Thank you.